हैं इस वीडियो को और देखते हैं financial system के बारे में। साथियों, ऑब्जेक्टिव जो है इस चैप्टर को पढ़ने का वो ये है कि हम एक ओवरव्यू हमें एक मिल जाए, एक ब्रॉड अंडरस्टैंडिंग हमें मिल जाए कि financial system कैसे काम करता है, क्या है, कैसे काम करता है और इसकी इम्पोर्टेंस हमें क्यों ज़रूरत है इसकी। तो ये सब कुछ आपको इस चैप्टर में समझ में आएगा। साथियों, financial system means a structure that is available in an economy to mobilize capital from surplus sector of economy and allocate and distribute the same to the various needy sector. इसका मतलब समझते हैं साथियों, फाइनेंशियल कह रहा है कि financial system की ज़रूरत हमें इसलिए है क्योंकि कुछ सेक्टर्स ऐसे हैं जिनके पास सरप्लस फंड है और दूसरी तरफ कुछ सेक्टर्स ऐसे हैं जिनके पास पैसे की कमी है। तो financial system क्या करता है, इंटरमीडिएटरी की तरह एक्ट करता है और जिन सेक्टर्स के पास में एक्स्ट्रा फंड है, सरप्लस फंड है, जो उन, जिसकी उनको ज़रूरत नहीं है, उस पैसे को मोबिलाइज करके वहाँ से निकाल के और उन सेक्टर्स की तरफ, उन इंडिविजुअल्स की तरफ पहुँचाता है जिनको उस पैसे की ज़रूरत है और उस पैसे को जो यूज़ करके और ग्रो कर सकते हैं, ग्रोथ ताकि economy में लाई जा सके। The transformation of saving into investment and consumption. और क्या करता है ये, सेविंग्स को इन्वेस्टमेंट एंड कंजम्पशन में ट्रांसफॉर्म करता है। साथियों, सेविंग्स क्या होती हैं, जब आप कोई अर्निंग्स जो आपकी होती हैं उसमें से कुछ तो आप कंजम्पशन कर लेते हैं, कुछ आप एक्सपेंस होते हैं आपके, उसके पास जो, उसके बाद जो आपके पास पैसा बचता है उससे सेविंग्स कहते हैं। लेकिन जब तक आप उस पैसे को कहीं इन्वेस्ट नहीं करते हैं तब तक वो आपकी सेविंग्स ही हैं, वो आपके मान लीजिए सेविंग अकाउंट में या कहीं भी वो आइडल रखी हुई हैं। लेकिन एक बार जब वो सेविंग्स जो हैं वो इन्वेस्टमेंट में कन्वर्ट हो जाती हैं, तो इन्वेस्टमेंट में जब कन्वर्ट हो जाती हैं तो उस पै-, वो पैसा जो है वो सिस्टम में आ जाता है, वो कहीं किसी और के पास पहुंचता है जिसको उस पैसे की ज़रूरत है और वो उस पैसे को यूटिलाइज़ करके अपना बिजनेस ग्रो करता है। बदले में आपको एक, एक इंटरेस्ट मिलता है, कुछ अर्निंग्स आपको भी होती हैं, तो ये विन विन सिचुएशन होती है दोनों के लिए ही। और ये जो प्रोसेस है, the process of transformation is aided by various type of financial asset suiting the individual need and demand of both the investor and spender. तो इन्वेस्टर कौन हुआ, जिसके पास सरप्लस फंड है। स्पेंडर कौन हुआ, जो उस पैसे को खर्च करेगा। तो कई तरह के फाइनेंशियल एसेट्स बनाए हैं जो कि इंडिविजुअल नीड्स इन्वेस्टर की भी सेटिस्फाई करे और स्पेंडर की भी, जिससे पैसे की ज़रूरत है, जो खर्च करने को चाहता है उसकी भी सेटिस्फाई करें। तो अलग-अलग तरह के जो फाइनेंशियल एसेट्स हैं ये प्रोवाइड करते हैं और यहीं पे सपोर्ट रोल आता है फाइनेंशियली, फाइनेंशियल इंटरमीडिएटरीज का, जो कि इंटरमीडिएट करती हैं, बीच में मीडिएशन का काम करती हैं और इस तरह के इंटरमीडिएटरीज होती हैं, banks, financial institutions, mutual fund, ये सारी हैं। साथियों, आसान भाषा में समझते हैं। देखिए, सरप्लस सेक्टर और डेफिसिट सेक्टर को समझिए। Financial system का क्या काम है कि अगर मान लीजिए जैसे आप हैं, आपके पास पचास हज़ार रुपये आए, आपकी सैलरी आई, आपने तीस हज़ार रुपये खर्च कर दिए, बीस हज़ार रुपये बैंक में रखे, एफडी बनवा दी एक साल के लिए, तो एक साल के लिए आपने वो पैसा बैंक में फिक्स कर दिया है। अब बैंक क्या करेगा, बैंक एक फाइनेंशियल इंटरमीडिएटरी की तरह काम करेगा। उस पैसे को बैंक किसी और पर्सन को जिसको उस पैसे की ज़रूरत है उसको लोन दे देगा। अब इसमें दोनों का फ़ायदा है, जिसने पैसा अपना डिपॉजिट किया है, इन्वेस्ट किया है, एफडी बनवाई है, उसका भी फ़ायदा है, उसको उस पर इंटरेस्ट मिलेगा। प्लस जिसको पैसे की ज़रूरत थी, जिसने लोन लिया है अपनी इंडस्ट्री लगान सेटअप करने के लिए, बिजनेस ग्रोथ के लिए, तो उसको भी फ़ायदा है, उसको फंड्स अवेलेबल हो गए और वो ग्रो कर सकता है। साथ ही बैंक जो है इसमें इंटरमीडिएटरी का रोल प्ले करता है और दोनों ही खुश रहते हैं, दोनों को ही सिक्योरिटी होती है। जो सेविंग करने वाला पर्सन है उसको सिक्योरिटी है कि मेरा पैसा जाएगा नहीं, वापस मिलेगा मुझे, और जो लोन ले रहा है उसको ये सिक्योरिटी है कि मुझे ये पैसा मिल गया है, अब मुझे उसके बाद में किस्त ही जमा करनी है और ये फिक्स अमाउंट ऑफ इंटरेस्ट है, उतना ही देना है, उससे ज़्यादा मुझे नहीं देना है। तो ये है साथियों एक ओवरव्यू Financial system का। और Financial Market की बात करते हैं साथियों, एक टेबल बनाई हुई है जिसमें अलग-अलग जो मार्केट्स हैं, उनके इंस्ट्रूमेंट्स हैं, वो सब शो कर रखे हैं। शॉर्ट में इसको टेबल को समझ लेते हैं। साथियों, Financial Market जो होती है वो चार मार्केट से कंप्राइज होती है, money market, डेप्ट market, forex market, capital market. Money market क्या होता है, ये शॉर्ट टर्म इंस्ट्रूमेंट्स होते हैं। इसमें एक साल नॉर्मली जो है एक साल से कम के लिए अगर जिसको इन्वेस्टमेंट करना होता है तो वो money market की तरफ जो इंस्ट्रूमेंट हैं उनमें जाते हैं। और money market में call money, treasury bill, term money, यानी <clears throat> certificate of deposit, repo, commercial bill, CP, ये सारी चीज़ें आती हैं। तो साथियों money market हो गई शॉर्ट टर्म के लिए। दूसरा आता है हमारा, इनके बारे में डिटेल में फ्यूचर पढ़ेंगे फर्दर, अभी शॉर्ट में देख रहे हैं साथियों। डेप्ट मार्केट है, डेप्ट मार्केट में गवर्नमेंट securities और बॉन्ड आते हैं आपके। गवर्नमेंट सिक्योरिटी में सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट की securities, बॉन्ड्स होते हैं जो फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन के बॉन्ड हैं, पीएसयू के बॉन्ड हैं, कॉर्पोरेट securities हैं। साथ ही फॉरेक्स मार्केट आती है, फॉरेक्स मार्केट जहाँ पे जो फॉरेन एक्सचेंज में जो ट्रेड होते हैं वो हैं। Capital market है, Capital market साथियों लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट के लिए प्रेफर की जाता है, तो ये Capital market है जो कि स्टॉक से रिलेटेड है।
तो साथ ही ये अलग अलग जो हैं इंस्ट्रूमेंट्स हैं, अलग अलग जो चार मार्केट्स हैं Financial Market को जो ब्रॉड कैटेगराइजेशन है वो है इस टेबल में। फर्दर देखते हैं साथियों, Financial System जो है comprises of mixture of intermediaries, market and instruments that are related to each other. अब वही इसी जो टेबल की बात कर रहा है साथियों जो इसमें दी हुई है, <clears throat> कहते हैं कि Financial System जो है इसमें intermediaries हैं, मार्केट्स हैं और इंस्ट्रूमेंट हैं जो कि आपस में कोरिलेटेड हैं, एक दूसरे से ऊपर डिपेंडेंट हैं। वही हमने देखा कि जैसे चार मार्केट थी इसमें, money market, डेप्ट market, forex market, capital market, और इसमें जो एसेट्स हैं, इंस्ट्रूमेंट्स हैं, वो डिस्कस किए थे हमने। Call notice, treasury bill, term money, ये सारे जो हैं वो इंस्ट्रूमेंट्स हैं। सेंट्रल बैंकिंग अथॉरिटी का रोल देख लेते हैं साथियों ब्रीफ में। जो सेंट्रल बैंकिंग अथॉरिटी है RBI, reserve bank of India है। टू डिस्टिंक्ट रोल है मेजर। सबसे पहला तो है <clears throat> monetary control, monetary control including controlling inflation and bank supervision. तो साथियों दोनों रोल ये हैं कि मॉनेटरी कंट्रोल पहला तो रहता है और साथ में देखना कि महंगाई ना बढ़े, इन्फ्लेशन को कंट्रोल में रखना, और दूसरा बहुत इंपॉर्टेंट रोल है कि बैंकिंग, बैंक जो है उनका सुपरविज़न करना, बैंकिंग जो institutions हैं उन सभी का सुपरविज़न करना भी RBI का रोल है। All major central bank of other countries to look after these two function and carry the charge of ensuring that the overall financial health of bank is not impaired. साथियों जैसे हमारी कंट्री में RBI है वैसे ही और भी कंट्रीज़ में उनके सेंट्रल banks हैं जो कि फाइनेंशियल हेल्थ को मॉनिटर करते हैं और ध्यान रखते हैं कि बैंकिंग में कोई दिक्कत ना आए, स्मूथली फंक्शन चलता रहे। <clears throat> साथियों सब बैंक जो है RBI जो है जो on site off site surveillance रखता है banks का और मॉनिटरी कंट्रोल भी रखता है। मॉनिटरी कंट्रोल जो है इसके अलग-अलग जो इंस्ट्रूमेंट्स हैं, अलग-अलग तरीके हैं जिनसे मॉनिटरी कंट्रोल करता है सेंट्रल बैंक, जिसमें सीआरआर है, एसएलआर है, बैंक और रेपो रेट हैं। तो ये सारे इंस्ट्रूमेंट हैं जो बैंक के पास, सेंट्रल बैंक के पास अवेलेबल हैं और इन्हीं के माध्यम से, इन्हीं को यूज़ करके सेंट्रल बैंक जो है मॉनिटरी कंट्रोल रखता है। तो साथियों फर्दर देखते हैं Financial System में ये एक टेबल दी हुई है जिसमें central banking authority, capital market regulatory authority, insurance and pension regulator, तीनों के बारे में दिया हुआ है। तो साथियों आप समझ गए होंगे सेंट्रल बैंकिंग अथॉरिटी का मतलब RBI की बात हो रही है, capital market रेगुलेटरी अथॉरिटी का मतलब है SEBI की बात हो रही है क्योंकि Capital market को रेगुलेट करता है SEBI, और इंश्योरेंस एंड पेंशन रेगुलेटर्स की में IRDA की बात हो रही है।
तो साथियों, मॉनेटरी कंट्रोल सेंट्रल बैंक रखता है और सुपरविज़न रखता है commercial bank, non banking financial institutions पे, प्राइमरी डीलर्स पे, financial institutions पे, cooperative bank, clearing and settlement system, इन सभी को कंट्रोल करता है, सुपरवाइज करता है RBI और गवर्नमेंट के डेप्ट को भी मैनेज करता है और गवर्नमेंट का बैंकर भी RBI होता है। साथ ही इसे lender of last resort to banks भी कहते हैं। जब banks को पैसा चाहिए होता है किसी, तो इमीडिएटली जो पैसा मिलता है वो RBI से मिलता है। और जो रेगुलेट करता है ये मार्केट को, वो तीन चार जो इनके पास इंस्ट्रूमेंट हैं, जिसमें C R R, S L R, bank rate, repo rate और मार्जिनल स्टैंडिंग फैसिलिटी जो होती हैं, इन्हीं को एक रेशियो में थोड़ा बहुत ऊपर नीचे करके, कम ज़्यादा करके लिक्विडिटी को मेंटेन करता है RBI और पूरा सुपरविज़न और मॉनिटरी कंट्रोल करता है। Capital market रेगुलेटरी अथॉरिटी यानी SEBI की बात करें हम, तो ये क्या करते हैं, इक्विटी मार्केट और डेप्ट मार्केट सुपरविज़न और कंट्रोल का काम है इनका। स्टॉक मार्केट का पूरा कंट्रोल जो है वो SEBI के हाथ में रहता है। सुपरविज़न ओवर स्टॉक एक्सचेंज जो हमारे B S C N S C हैं, ब्रोकर्स जो अलग अलग काम करते हैं इनमें, इक्विटी और डेप्ट रेजर्स जो पैसा उठाते हैं मार्केट से, इन्वेस्टमेंट बैंकर्स, मर्चेंट बैंकर्स जो होते हैं उन पे भी कंट्रोल करते हैं, finance foreign institutional investors F I Is जिनका नाम सुना होगा, जो फॉरेन के होते हैं, इन्वेस्ट करते हैं हमारे यहाँ के मार्केट में। कस्टोडियन है, आपके जो पैसा लगाया है उसका ध्यान रखता है, कोई इन्वेस्टर्स को लॉस ना हो, कोई उनके साथ चीटिंग ना हो। डिपॉजिटरीज को कंट्रोल करता है, डिपॉजिटरीज जो होती हैं सी डी एस एल वगैरह। mutual fund पे सुपरविज़न रखता है। mutual fund आपने काफ़ी नाम सुना होगा, जो अलग अलग कंपनीज़ के mutual fund आते हैं, जो पैसे लोगों से रेज़ करके और उसके बाद उनको अलग अलग जगह इन्वेस्ट करते हैं, स्टॉक्स में, डेप्ट्स में इन्वेस्ट करते हैं। लिस्टेड कंपनीज़ जो हैं उनका सुपरविज़न कि उनकी प्रॉपर फाइनेंशियल्स वगैरह वो दे रहे हैं, सब कुछ सही से प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट्स वगैरह जो भी डिटेल्स हैं वो सारे अपने मेंशन कर रहे हैं। और सर्विस प्रोवाइडर भी है Capital market के लिए। तो साथियों ये सारा काम तो हो गया आपका SEBI का। और IRDA जो है इंश्योरेंस एंड पेंशन रेगुलेटर है, वो इंश्योरेंस बिजनेस रेगुलर चलता रहे उसका ध्यान रखता है, सुपरवाइजिंग करता है ऑल इंश्योरेंस कंपनी का, जनरल और लाइफ इंश्योरेंस बिजनेस जो दोनों में जो कंपनीज हैं उनका सुपरविज़न का काम है इसका। और प्राइसिंग, इन्वेस्टमेंट और कॉस्ट स्ट्रक्चर जो है इंश्योरेंस कंपनी का उसको भी रेगुलेट करना है।
साथ में जो इंश्योरेंस ब्रोकर हैं उनको भी मैनेज करता है, जिसमें कि banks भी आते हैं और इंडिविजुअल्स भी आते हैं। और इंश्योरेंस के साथ में पेंशन का भी काम है, जो पेंशन फंड के रूल्स एंड रेगुलेशन है वो भी IRDA ही बनाता है। तो साथियों फर्दर इसमें जैसे RBI के बारे में एक पॉइंट और दे रखा है कि RBI जो है बैंक को सुपरवाइज करता है, और ये किसके अंदर, RBI एक्ट के अंदर दिया हुआ है, उसके तहत ही RBI सुपरवाइज करता है। और एक डिपार्टमेंट बना हुआ है, department of supervision to control commercial banks. और RBI efficient payment and settlement system maintain रहे वो भी इंश्योर करता है। साथियों कॉमर्शियल banks क्या होते हैं? कॉमर्शियल banks जो हैं उसमें पब्लिक सेक्टर banks आते हैं, फॉरेन banks आते हैं, old and new private sector bank, ये सभी banks जो हैं वो कॉमर्शियल banks में आते हैं। और इनका काम क्या होता है, ये डिपॉजिट को एक्सेप्ट करते हैं पब्लिक के से, और किस लिए एक्सेप्ट करते हैं, for the purpose of lending और investment in the main area of activity. साथियों कमर्शियल banks का जो मेन काम है, सबसे मुख्य जो काम है वो ये है कि वो डिपॉजिट एक्सेप्ट करेंगे और उस डिपॉजिट को लैंड करेंगे या इन्वेस्ट करेंगे in the main area of activity. अब ये तो कमर्शियल बैंक हो गए। नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कंपनीज भी आजकल काफ़ी संख्या में हैं, एन बी एफ सीज। Banks की तरह एन बी एफ सीज को भी RBI लाइसेंस देता है और कंट्रोल करता है। तो N B F Cs are allowed to raise fund deposits from public and lend through various instrument including leasing, hire purchase, bill discounting. तो साथियों एन बी एफ सीज भी डिपॉजिट रेज कर सकती हैं और लैंड कर सकती हैं अलग-अलग इंस्ट्रूमेंट के थ्रू, जिसमें बिल डिस्काउंटिंग और लीजिंग, हायर परचेज, ये सारी चीज़ें हैं। लाइसेंस मिलता है इनको सेंट्रल बैंकिंग अथॉरिटी से और कंट्रोल भी सेंट्रल बैंकिंग अथॉरिटी इनको करती है। प्राइमरी डीलर्स क्या होते हैं साथियों? पीडी कहते हैं प्राइमरी डीलर्स। ये गवर्नमेंट securities में डील करते हैं, प्राइमरी और सेकेंडरी में दोनों में ही। तो इनका काम है market maker of government securities. Financial institutions F I Is होते हैं, जो कि financial institutions F I. तो साथियों financial institutions क्या हैं? एस्टेब्लिशमेंट है, an establishment that focuses on dealing with financial transaction. एक वो एस्टेब्लिशमेंट संस्था जो कि फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन जो है, इन्वेस्टमेंट, लोन, डिपॉजिट, इन सब में जो डील करते हैं वो financial institutions होते हैं। नॉर्मली हम banks को, banks जो हैं फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन में ही आते हैं।
कोऑपरेटिव banks साथियों, कोऑपरेटिव banks इनिशियली क्या था, कोऑपरेटिव banks जो थे वो सेटअप करे गए थे एक पर्टिकुलर आपस में कई लोगों ने, जैसे जो लोग मिल जाते थे और कोऑपरेटिव फर्म बनाते थे, कोऑपरेटिव banks बनाते थे, तो वो अपनी नीड के लिए सेटिस्फाई करने के लिए बनाते थे। लेकिन आज के समय में वो मेजर जो नीड्स ऑफ एग्रीकल्चर और अलाइड एक्टिविटीज़ की हैं उनको पूरा करते हैं। कोऑपरेटिव banks काफ़ी एक्टिव हैं, specially in rural based industry, rural area में, और जहाँ पे जो कमर्शियल banks हैं जो, उनकी पहुँच कम है, नेशनलाइज banks की पहुँच कम है, वहाँ पर छोटी-छोटी जगहों पर कोऑपरेटिव banks ऑपरेट करते हैं और ये काफ़ी ज़्यादा लेंडिंग करते हैं <clears throat> एग्रीकल्चर अलाइड एक्टिविटीज़ को। और कोऑपरेटिव banks जो हैं ये कंट्रोल होते हैं स्टेट गवर्नमेंट <clears throat> और RBI के द्वारा। ये अर्बन कोऑपरेटिव banks साथियों, अर्बन कोऑपरेटिव banks जो हैं they are controlled by state government and RBI, and other cooperative banks are controlled by National Bank of Agriculture and Rural Development, NABARD. बाकी जो banks हैं उनको नाबार्ड, नाबार्ड और स्टेट गवर्नमेंट कंट्रोल करते हैं। पेमेंट एंड सेटलमेंट सिस्टम देख लेते हैं साथियों। पेमेंट एंड सेटलमेंट सिस्टम काफ़ी ज़रूरी है एक smooth functioning of financial system के लिए, इसीलिए क्लियरिंग हाउस मेंटेन किया जाता है अलग-अलग सेंटर्स पे। करेंसी होल्डिंग्स की जाती हैं चेस्ट में डिफरेंट ज्योग्राफिकल एरिया में, ताकि जो चेक्स वगैरह हैं वो समय से क्लियर हों और सारा कुछ स्मूथली चलता रहे। गवर्नमेंट डेप्ट को मैनेज करना साथियों, सेंट्रल बैंक जो है वो गवर्नमेंट डेप्ट को भी मैनेज करते हैं, तो और बैंकर टू गवर्नमेंट भी होते हैं। जो भी गवर्नमेंट के जो अगर बॉन्ड इशू करना है या ट्रेजरी बिल इशू करना है तो वो सारा काम जो है सेंट्रल बैंक के थ्रू होता है। Lender of last resort to banks, जब भी banks को लिक्विडिटी की ज़रूरत होती है तो सेंट्रल बैंक लिक्विडिटी प्रोवाइड करा प्रोवाइड कराता है टेम्प्रेरी बेसिस पे। और ये होता है जो सिक्योरिटी परचेज सेंट्रल गवर्नमेंट कर सेंट्रल बैंक कर लेता है, जिसको हम रेपो भी कहते हैं, रेपो फैसिलिटी भी कहते हैं, उसके थ्रू लिक्विडिटी अवेलेबल कराता है। सीआरआर क्या होता है साथियों? सीआरआर जो कि RBI एक्ट 1934 में है दिया हुआ। CRR is the amount of fund that all scheduled commercial banks are required to maintain with RBI. तो साथियों सीआरआर वो मिनिमम अमाउंट है, मैंडेटरी डिपॉजिट है, जो कि banks को, कमर्शियल banks जो हैं, शेड्यूल्ड कमर्शियल banks जो हैं, उनको RBI के पास रखना ही रखना है उतना पैसा। तो इट इज़, ये क्या है, it is a percentage of their net demand and time liabilities. तो ये जो डिमांड और टाइम लाइबिलिटीज़ होती हैं banks की, उसका कुछ परसेंटेज जो कि RBI फिक्स करता है उतना banks को RBI के पास रखना होता है। और ये net demand and time liabilities क्या होती हैं साथियों? डिमांड, नेट डिमांड लाइबिलिटीज़ और टाइम लाइबिलिटीज़। तो लाइबिलिटीज़ ऑफ एसेट्स बैंक के समझ लेते हैं साथियों। जो भी बैंक लोन देता है वो बैंक के एसेट्स होते हैं, क्योंकि उस पर उसको इंटरेस्ट हो, अर्न होगा, उनकी अर्निंग्स होंगी बैंक की, तो वो तो हो गई एसेट्स। और जो भी डिपॉजिट बैंक में जमा होता है वो बैंक के लिए लाइबिलिटी है, क्योंकि उस पर बैंक को ब्याज देना है, इंटरेस्ट पे करना है डिपॉजिटर्स को। तो जो भी इन्वेस्ट, डिपॉजिट्स बैंक ने लिए हुए हैं वो उनकी लाइबिलिटीज़ हैं। जो सेविंग अकाउंट में पैसा पड़ा है वो डिमांड लाइबिलिटी में आ जाता है, सेविंग करंट अकाउंट का पैसा, और जो आपका एफ डीज़ में जो पैसा है वो टाइम लाइबिलिटी के अंदर आता है। तो जितना डिपॉजिट है उसके हिसाब से उसकी कुछ परसेंटेज सेंट्रल बैंक के पास रखनी ज़रूरी होती है। S L R, S L R statutory liquidity ratio, ये क्या है? It is prescribed percentage of net demand and time liabilities of bank to be held in prescribed security, mostly government securities. साथियों, सबसे पहले तो सी आर आर और एस एल आर ये दोनों ही मिलते जुलते टर्म्स हैं। दोनों में क्या है, एक बैंक ने जितना डिपॉजिट एक्सेप्ट करा है उसके अगेंस्ट में उसकी कुछ परसेंटेज बैंक के पास जो है होनी चाहिए। कुछ परसेंटेज जो बैंक जो है RBI के साथ मेंटेन करता है, जितना RBI के पास मेंटेन करेगा वो तो सी आर आर हो गई, और जो बैंक को अपने पास रखनी होगी प्रिस्क्राइब securities में वो एस एल आर कहते हैं उसे। तो एस एल आर किस फॉर्म में रखना होता है? मोस्टली गवर्नमेंट securities के फॉर्म में एस एल आर रखना होता है। तो ये दोनों ही जो हैं डिपेंड करती हैं डिमांड और टाइम लाइबिलिटीज़ कितनी है उसके ऊपर। साथियों, इक्विटी एंड डेप्ट मार्केट समझते हैं। इक्विटी एंड डेप्ट मार्केट जो इक्विटी मार्केट है जिसमें शेयर्स होते हैं, और डेप्ट मार्केट हैं जो, जो डेप्ट होल्डर जो हैं मार्केट, जो डेप्ट मार्केट में आते हैं आपको डिबेंचर्स, बॉन्ड्स, ये सारी चीज़ें आती हैं। और जो भी सिक्योरिटी जो है स्टॉक एक्सचेंज में फ्रीली कोट होती हैं, ख़रीदी और बेची जाती हैं, तो इन सबको अप्रूवल लेना होता है capital market रेगुलेटर से, SEBI से। स्टॉक एक्सचेंज जानते हैं साथियों क्या होता है? A stock exchange is duly approved by regulator to provide sale and purchase of securities on behalf of investors. तो साथियों स्टॉक एक्सचेंज वो जगह है जहाँ पे फ्रीली securities ट्रेड होती हैं, इन्वेस्टर्स सेल और परचेज करते हैं।
इक्विटीज़ को। और ब्रोकर्स क्या होते हैं? ब्रोकर्स जो हैं अप्रूवल लेते हैं सेंट्रल मार्केट रेगुलेटर से, यानी SEBI से। उसके बाद में वो ऑपरेट कर सकते हैं स्टॉक एक्सचेंज में। और ब्रोकर जो है इंटरमीडिएटरी का काम करते हैं, buyer of seller of securities. जो सिक्योरिटी बेच रहा है और जो सिक्योरिटी खरीद रहा है उनके बीच में इंटरमीडिएटरी का काम जो करते हैं वो ब्रोकर्स करते हैं। इक्विटी एंड डेप्ट रेजर्स। साथियों, companies wishing to raise equity और डेप्ट through stock exchange have to approach a capital market regulator with prescribed application proforma as prospectus for permission to raise equity and डेप्ट to get them listed on a stock exchange. साथियों, अगर किसी कंपनी को पैसा रेज करना है तो पैसे के दो ही फॉर्म होते हैं, या तो वो डेप्ट इक्विटी के फॉर्म में रेज करे या डेप्ट के थ्रू। तो जब भी जो कंपनी है उनको इक्विटी या डेप्ट के थ्रू पैसा रेज करना है तो स्टॉक एक्सचेंज में लिस्ट होना होगा, उसके लिए जो SEBI की परमिशन लेनी होगी, तो वो SEBI को अप्रोच करते हैं प्रॉपर परफॉर्मा एप्लीकेशन के साथ में। इन्वेस्टमेंट बैंकर्स क्या होते हैं? इन्वेस्टमेंट बैंकर जिनको मर्चेंट बैंकर भी कहते हैं। तो merchant banker undertake a number of activities such as undertaking the issue of stocks, fund raising and management. ठीक है, इशू स्टॉक इशू करते हैं, फंड रेजिंग और मैनेजमेंट करवाते हैं merchant bankers. They also provide advisory service and counsel on merger and acquisitions. तो साथियों, ये एडवाइजरी सर्विस भी प्रोवाइड कराते हैं जो मर्जर और एक्विजिशंस होते हैं, दो कंपनियां मर्ज करती हैं या एक कंपनी किसी और का एक्विजिशन करती है दूसरी कंपनीज का, तो उनमें काउंसलिंग सर्विस, एडवाइजरी सर्विस भी प्रोवाइड करते हैं और इनको भी लाइसेंस लेना होता है SEBI से। फॉरेन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स, साथियों F I I is an investor और investment fund that is from और registered in a country outside of the one in which it is currently investing. F I Is क्या होते हैं साथियों? वो इन्वेस्टर्स या इन्वेस्टमेंट फंड्स जो कि रजिस्टर तो दूसरे कंट्री में हुए हैं लेकिन वो इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं दूसरी कंट्री में। जैसे आपने सुना होगा हमारे यहाँ भी काफ़ी सारे एफ आई आईज़ इन्वेस्टमेंट करते हैं और ये F I Is Singapore, U S A, अलग अलग वेरियस कंट्रीज़ के होते हैं, तो इन्हें भी परमिशन लेनी होगी रेगुलेटर्स से। डिपॉजिटरीज होती हैं जो कि डीमैट के फॉर्म, डीमैट खोलती हैं जहाँ पे आपके शेयर्स वगैरह जो हैं वो इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म में securities को स्टोर करती हैं, तो डिपॉजिटरीज होती हैं। mutual funds हैं, mutual fund का नाम आपने सुना होगा साथियों, mutual fund जो कि आजकल काफ़ी चर्चा में है।
तो साथियों, mutual fund is a form of collective investment that pools money from investor and invest in stocks, डेप्ट एंड अदर securities. तो mutual fund क्या होता है साथियों, एक कलेक्टिव इन्वेस्टमेंट है जो कि पूल करता है मनी फ्रॉम इन्वेस्टर्स। कई सारे लोगों से, कई सारे इन्वेस्टर्स से पैसा लेके और एक फंड बनाया जाता है, एक पूल बनाया जाता है, लार्ज एक सम इकट्ठा हो जाता है और फिर उसको स्टॉक्स में, डेप्ट में और securities में इन्वेस्ट कर दिया जाता है। तो ये mutual fund है। थोड़ा लेस रिस्की होता है। कैसे वो लेस रिस्की होता है? क्योंकि इसको एक प्रोफेशनल फंड मैनेजर मैनेज करते हैं और एज कंपेयर टू कि अगर कोई पर्सन जो है अकेले इन्वेस्ट करे तो उसके कंपैरिजन में जो mutual fund है वो कम रिस्की होते हैं, बट फिर भी मार्केट का रिस्क रहता है। Registrars registrars maintain a register of share and debentures holder and process share and debenture allocation. तो रजिस्ट्रार क्या करते हैं, ये उनको रिकॉर्ड मेंटेन करते हैं, एलोकेशन का काम करते हैं शेयर्स और डिबेंचर्स का। अब साथियों बात करते हैं IRDA की, insurance regulatory and development authority IRDA. तो इसका मेन काम जो हमने पहले भी पढ़ा था, ये बिजनेस और सुपरवाइज करता है सारी इंश्योरेंस कंपनीज का और पेंशन की जो रूल्स एंड रेगुलेशंस हैं उनको देखता है। Multi commodity exchange of India limited, MCX। तो MCX क्या है? India's first listed exchange in the state of art commodity future exchange and facilitates online trading and clearing and settlement of commodity future transaction. साथियों जैसे शेयर मार्केट्स में शेयर्स की ट्रेडिंग होती है, MCX में जो है इसमें कमोडिटी मार्केट जो कहते हैं इसको, कमोडिटी की ट्रेडिंग होती है। तो ये क्या करता है, एक प्लेटफॉर्म प्रोवाइड करता है कमोडिटी ट्रेडिंग के लिए। और ये 2003 नवंबर 2003 में स्टार्ट हुआ था। और MCX offers trading in variety varied varied commodity future contract across segments including bullions, ferrous and non-ferrous metal. Exchange focuses on providing commodity value in participating secure and formulating quality parameter and trade regulation in conformity with the regulatory framework. साथियों MCX क्या करता है, कई सारी डिफरेंट डिफरेंट securities में ट्रेड करवाता है, एक एक प्लेटफॉर्म प्रोवाइड करता है और agri based, non agri based, metal, ferrous, non ferrous, अलग अलग तरह की कमोडिटीज़ हैं जिनमें MCX के, के साथ ट्रेड कर सकते हैं। तो साथियों ये तो ये चैप्टर हुआ पहला चैप्टर, इसमें समराइज़ कर लेते हैं साथियों कि इसमें financial system के बारे में दिया हुआ है। तो financial system comprises of group of intermediaries, market and instrument जो कि आपस में रिलेटेड हैं each other with each other.
और financial system क्या करता है, एक सिस्टम प्रोवाइड करता है जिससे कि जो सेविंग्स हैं उनको ट्रांसफॉर्म किया जा सके इन्वेस्टमेंट के रूप में। साथियों, आपको समझना होगा जब तक वो सेविंग्स हैं तब तक वो ज़्यादा काम की नहीं है, लेकिन सेविंग्स एक बार इन्वेस्टमेंट बन जाती हैं तो वो economy के लिए बहुत अच्छा है। जितना ज़्यादा इन्वेस्टमेंट economy में होगा उतना ही हमारे कंट्री के लिए अच्छा होता है। RBI being central bank authority, central bank authority है तो ये एक्सरसाइज करती है मॉनिटरी कंट्रोल, सुपरविजन करती है बैंकिंग institutions का, कमर्शियल बैंक, एनबीएफसी और mutual fund, इंश्योरेंस कंपनी, इन सब का सुपरविजन जो है, जो इंश्योरेंस कंपनीज का और इनका सुपरविजन जो है अलग अलग रेगुलेटर्स हैं। इंश्योरेंस कंपनी का IRDA है, शेयर मार्केट, capital market जो है इनका जो रेगुलेशन है वो SEBI करता है। तो साथियों इस चैप्टर में इतना ही है और इसके साथ ये चैप्टर आपका unit 1 जो है Indian financial system and overview, ये आपका कंप्लीट हो रहा है। और फर्दर जो है ये चैप्टर आपका कंप्लीट हो रहा है साथियों। तो आप कमेंट करके ज़रूर बताएं कि ये वीडियो आपको कैसा लगा। फर्दर मैं नेक्स्ट वीडियो जल्दी ही अपलोड करूंगा जो कि unit 2 का होगा। तो साथियों अगर वीडियो आपको पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें, कमेंट्स करके बताएं कि वीडियो आपको कैसा लगा। अपने सभी साथियों के साथ शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिले। तो साथियों इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.